नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sumit Srivastava, founder and CEO bima gurukul. सबसे पहले तो आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद। आप सब लोगों के, बहुत सारे लोगों के रेगुलर मैसेजेस और कॉल्स आ रहे हैं। बहुत सारे लोगों की mdrt, COT, TOT complete हो रही है। जैसे ही mdrt या COT या TOT declare होती है, फटाफट एक मैसेज आता है, जिस मैसेज में आपने बताया होता है कि कई सारे लोग कह रहे हैं सर हमारी ज़िंदगी में पहली बार mdrt हो गई। कुछ कह रहे हैं सर हमने आपके कहने पे नौकरी छोड़ के प्रॉपर पूरे करिकुलम को फॉलो किया और mdrt हो गई। कुछ लोग उसका उसका जो रीज़न है वो मेंटरशिप प्रोग्राम को बता रहे हैं, कुछ लोग insurance एक्सपर्ट कोर्स को बता रहे हैं, कुछ लोग bima gurukul को बता रहे हैं। मैं एक ही बात कहता हूं कि इस पूरी सफलता के का जो श्रेय है ये कंप्लीटली आपको जाता है। तो सबसे पहले आपको मुबारक हो, आपके लीडर्स को मुबारक हो, आपके डेवलपमेंट ऑफिसर्स, आपके जो मैनेजमेंट है उसको मुबारक हो, आपके परिवार को बहुत बहुत मुबारक हो। ये सारा श्रेय उन लोगों को जाता है। हाँ, bima gurukul के माध्यम से जो आपकी ज़िंदगी में हम कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं, अपने वेरियस कोर्सेज के माध्यम से आप लोगों को दे पा रहे हैं, वो अपनी जगह पे अपना रोल प्ले कर रहा है। और मेरे को पूरी उम्मीद है कि आने वाले सालों में भी कई सारे हजारों हजार insurance एजेंट bima gurukul से इसी तरीके से ट्रेनिंग पाके mdrt, COT, TOT के अपने टारगेट्स को पूरा करते रहेंगे। तो चलिए, मैं उम्मीद करता हूं कि अगले तीन दिन में जब तक क्लोजिंग होगी तब तक और भी बहुत सारे लोगों की mdrt, COT, TOT complete होगी। I am so happy about it. और जहां एक तरफ इतनी सारी mdrt, COT ये सारी चीजों की न्यूज आ रही थी, वहीं पे एक न्यूज आप लोगों के लिए, लिए भी जो मुझे शेयर करनी है। दोस्तों, आपकी कंपनी bima gurukul को जगह मिली है इस देश की एक बहुत बड़ी मैगजीन बिजनेस आउटरीच में। इंस्पायरिंग बिजनेस लीडर्स के लिए जब उन्होंने रिसर्च की, उन्होंने पता लगाया कि कौन सी कंपनीज बहुत तेजी से ग्रो कर रही हैं और इस देश में अपना नाम कमा रही हैं, उसमें हमारी कंपनी का नाम आया bima gurukul. कवर पेज पे भी स्पॉटलाइट पोजीशन में हमारे को जगह मिली है और इसके अंदर अगर पूरा वन पेजर इन्होंने कवर किया है और आपकी कंपनी bima gurukul को आपके मेंटर sumit srivastava को उसमें स्थान दिया है। तो I am thankful to Business Outreach as well, I am thankful to all of you as well. आप सब लोगों की वजह से इतने सारे लोग जब पूरी शिद्दत के साथ काम कर रहे हैं, हम bima gurukul को एक आर्मी की तरह से चला रहे हैं। bima gurukul में हम पूरे मिशन के साथ काम कर रहे हैं। कहीं ना कहीं आप लोग जुड़े, आप लोगों ने सीखा, उसे अप्लाई किया, प्रैक्टिकल लर्निंग को अप्लाई किया। हमने आपको बताया कि कैसे कैसे यूज करना है थ्योरेटिकल लर्निंग को प्रैक्टिकल लर्निंग में कैसे कन्वर्ट करना है, अर्निंग में कैसे कन्वर्ट करना है, और आप लोगों ने समा बांध दिया। बहुत बहुत मुबारक हुआ। चलिए, आज के वीडियो में मैंने आप लोगों को जो पिछले वीडियो में प्रॉमिस किया था, जो लोग रेगुलर बेस पे फॉलो कर रहे हैं उन्हें पता है हर शुक्रवार को इस चैनल पे एक वीडियो आता है life insurance कम्युनिटी के लिए, LIC agents के लिए। पिछली बार जब मैंने वीडियो मैं शुक्रवार को आप लोगों के लिए लेके आया तो मैंने आप लोगों को बताया कि किस तरीके से mdrt की प्लानिंग करनी है, किस तरीके से एक पार्ट टाइम insurance एजेंट, एक फीमेल insurance एजेंट, एक फुल टाइम insurance एजेंट, किसी भी कैटेगरी में आप आते हो, आप अपनी गारंटीड mdrt एस्टेब्लिश कर सकते हैं। और बहुत इजी थ्री सिंपल स्टेप्स में, तीन सिंपल स्टेप्स में हमने बताया। हजारों insurance एजेंट्स ने उसे देखा, आप लोगों के कमेंट आए, बहुत सारे लोगों ने mission mdrt, mission COT, mission TOT की बात की, कई सारे लोगों ने बोला yes we can do it, बहुत सारे हजार से ज्यादा उसमें कमेंट आए। तो जितने भी लोगों ने वो देखा उन लोगों को पता होगा कि हमने उसमें आप लोगों को बोला था कि जब आप इस मिशन के ऊपर काम कर रहे होगे, इस तरह से काम कर रहे होगे, तो उसमें मैं सपोर्ट करता रहूंगा। उसी सपोर्ट में मैंने आपको बोला था कि अगले हफ्ते आप लोगों के लिए वीडियो लेके आऊंगा जिसमें आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे एसएमएस लिखा जाता है। तो जिस तरीके से 10-10 लोगों के नंबर इकट्ठे करते हुए आप 30 लोगों के 300 लोगों के नंबर इकट्ठे करेंगे 30 दिन में, वो जो 300 लोग होंगे उनको क्या मैसेज डालना है, तो उनको क्या व्हाट्सएप डालना है, ये मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं वो मैसेज डाल दूंगा पूरा बना के, आप लोगों को मिल जाएगा। दूसरी चीज, उसमें क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, क्योंकि इसके बाद भी आपको हर महीने कोई ना कोई न्यू मैसेज करना होगा। अगर आप bima gurukul insurance expert course या मेंटरशिप प्रोग्राम में जुड़े हुए हैं तो कई बार आपको बने बनाए मैसेजेस भी मिल जाते हैं, बट जो लोग हमारे साथ यूट्यूब पे जुड़े हुए हैं कोई दिक्कत नहीं है। मैं आज आपको कंटेंट बनाने का तरीका बता देता हूं और साथ ही साथ ये भी कहता हूं कि जिंदगी में जब मौका मिले ना, अपॉर्चुनिटी को छोड़ना नहीं चाहिए। फरवरी से bima gurukul insurance expert course, जो हमारा ऐसा कोर्स है जिसको हजारों हजार insurance एजेंट ने किया, मेरे ख्याल से if I am not wrong more than 25,000 insurance agent पिछले दो साल में उस कोर्स को कर चुके हैं। वो कोर्स फरवरी से लॉन्च होने जा रहा है, फरवरी फर्स्ट वीक से कंप्लीट हो चुका है पूरा का पूरा पिछला बैच, और अब हम आप लोगों के लिए उसे लॉन्च करने वाले हैं अगले हफ्ते। तो अगले हफ्ते जब मैं लॉन्च करूंगा आप लोगों को एक दिन के लिए एक स्पेशल ऑफर मिलेगा, तो मिस मत करना। मैं पहले से बता के चल रहा हूं, इस हफ्ते जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं, अगले शुक्रवार को जैसी वीडियो आएगा इमीडिएट बेसिस पे, नए साल का पहला शुक्रवार जो होगा उसमें जो वीडियो आएगा आप लोगों को लॉन्चिंग दी जाएगी और स्पेशल ऑफर भी दिया जाएगा। फटाफट ज्वाइन कर लेना और हिस्सा बन जाना। अब इसमें किस तरीके से आप एसएमएस पुट करोगे, 300 लोगों के नंबर तो आपने कलेक्ट कर लिए, बट उनके ऊपर कैसे, उनको क्या ऐसा बताओगे कि आपकी ब्रांडिंग भी हो जाए और आपकी insurance पालिसी भी बिके। तो आज मैं आपको कुछ बेसिक चीजें बता रहा हूं जो किसी भी एसएमएस या व्हाट्सएप में होनी चाहिए। सबसे पहली चीज जो आपके व्हाट्सएप में होनी चाहिए, जो आप मैसेज बना रहे हैं उसमें होनी चाहिए, वो है आपका इंट्रोडक्शन। तो you need to introduce yourself, क्योंकि आप क्या करते हैं, कई बार मैसेजेस कर देते हैं, कई सारे insurance एजेंट हमारे पास आते हैं bima gurukul में और बताते हैं सर मैं मैसेजेस करता हूं, मेरे को किसी ट्रेनर ने बना बनाए सॉफ्टवेयर में से नीचे फोटो लगा के नाम लिख के दे दिया है, मैं वही पोस्टर भेजता रहता हूं, कोई देखता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उसे कुछ रियलाइज नहीं होता, कुछ प्रोफेशनलिज्म नहीं नजर आता। पोस्टर्स आज के टाइम में भरे हुए हैं, लोग उसे डाउनलोड भी नहीं करते हैं, क्लिक भी नहीं करते हैं, लोगों ने अपने मीडिया में बंद कर दिया उसे कि कोई ऑटो डाउनलोड नहीं होनी चाहिए चीजें।
ऐसे में वेस्ट होता है और ब्रॉडकास्टिंग की वैल्यू खत्म हो जाती है। तो जब मैं 2013 में जब ब्रॉडकास्टिंग का नाम भी लोग नहीं समझ पाते थे, तब मैं जब व्हाट्सएप ब्रॉडकास्टिंग सिखाया करता था, उस वक्त भी मैं लोगों को कहता था कि एक गलती में मत जाना व्हाट्सएप में, जो पिछले अब 9 साल उस बात को हो गए, 2023 से स्टार्ट होने जा रहा है, ऐसे वक्त में भी लोग वही गलती कर रहे हैं जिन्होंने नहीं सीखा। तो दोस्तों ब्रॉडकास्टिंग में आपको महीने में सिर्फ एक मैसेज डालना है। मैंने पिछले वीडियो में डिटेल में बताया था, तो जितने लोगों ने पिछला वीडियो नहीं देखा है वो जरूर देख लें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा उसका लिंक भी। अब एक मैसेज अगर आपको डालना है पूरे महीने में तो वो मैसेज डिसेंट होना चाहिए। तो सबसे पहले आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करोगे जिससे कि वो आपके नंबर को सेव कर लें और अगली बार से जब आप ब्रॉडकास्टिंग का मैसेज भेजो तो वो मैसेज वेस्ट ना जाए। आपको लगता है आपने तो ब्रॉडकास्टिंग से भेज दिया और पहुंच गया होगा, ऐसा नहीं है, नहीं पहुंचता वो मैसेज अनटिल अनलेस सामने वाले ने आपका नंबर ना सेव कर रखा हो। तो नंबर अगर सेव कर रखा होगा तो ही वो पहुंचेगा। तो पहली चीज इंट्रोडक्शन। दूसरी चीज, एसएमएस में क्लैरिटी होनी चाहिए। क्या क्लैरिटी? कि बॉस आप कहना क्या चाहते हो, मुद्दा क्या है, तो उसमें बताओगे कि सर मैं ऐसे ऐसे ये करता हूं और मेरा माइंडसेट ये है कि मैं इस तरीके से आपको एसएमएस करना चाहता हूं, प्लीज मेरे नंबर सेव कर लीजिए, या फिर मैं इस चीज के बारे में बात करना चाहता हूं, मैं ये हूं, ये क्लैरिटी होनी चाहिए। तीसरी चीज, आपने इंट्रोडक्शन कर दे दिया, क्लैरिटी दे दी। तीसरी चीज, you need to say about benefits. आपको सामने वाले प्रोस्पेक्ट को यह बताने की जरूरत है कि उसका बेनिफिट क्या है, क्या फायदा होगा उसको आपसे, ऐसा क्या खूबी क्या है आप में। तो खूबी में चौथा पॉइंट भी आ जाता है, which is known as USP, unique selling point. आपके अंदर क्या, आप में क्या स्पेशल ऐसी चीज है जो बाकियों में नहीं है। तो उस मैसेज में ये क्लैरिटी भी होनी चाहिए। स्पेसिफिकली फर्स्ट मैसेज में जब आप ये 300 लोगों का डेटा इकट्ठा करेंगे, जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया, तो ये 300, 300, 300 जब ये होते हुए पूरे साल में 3600 लोगों का डेटा इकट्ठा हो जाएगा। तो इन 3600 लोगों को जो पहला मैसेज आएगा हर महीने जिस तरीके से जाया करेगा, वो मैसेज क्या होना चाहिए, उसमें ये क्लैरिटी आनी चाहिए। तो आपने यूएसपी भी डाल दी। उसके साथ क्या करोगे, उसके साथ आपको उसमें ये डालना जरूरी है कि आपका कॉन्टैक्ट डिटेल जो आपकी होगी वो कॉन्टैक्ट डिटेल सही तरीके से पहुंचनी भी बहुत ज्यादा जरूरी है, जिससे वो आपसे कभी भी कॉन्टैक्ट कर सकें और आपके नंबर को सेव कर सके। कई बार लोगों के पास एक से ज्यादा नंबर होते हैं तो उन नंबर्स को भी सेव कर सके। और साथ ही साथ एक और बात का ध्यान रखना है, व्हाट्सएप मैसेजेस में इमोजीज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो इमोजीज में आपको कोई रंग बिरंगे हंसते हुए अलग-अलग इमोजीज, जो अनप्रोफेशनल इमोजीज हैं वो नहीं बनता नहीं, बट कुछ इमोजीज ऐड करनी है जिससे आप सामने वाले का ध्यान अट्रैक्ट कर सको कि this is the point, this is the point. So this kind of जो, जो राह दिखाने वाली या फिर कोई टारगेट से रिलेटेड कुछ 3 या 4 या 5 ऐसी इमोजीज होती हैं जिनको आपने यूज करना चाहिए। अगर पॉसिबिलिटी बनी तो वो पूरा व्हाट्सएप मैसेज मैं टाइप करके आप लोगों को इसमें डालने की कोशिश करूंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख लेना, मोस्ट प्रोबेबली आपको वो मैसेज मिल जाएगा। तो ये सारे पॉइंट आप रखोगे। अब मैं आपको हेल्प करता हूं कि आपको एक्चुअल में लिखना क्या है। ऑल्दो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डालूंगा, बट एक बार मैं आपको बता देता हूं जिससे आपको समझ में आ जाए कि छह पॉइंट जो मैंने बताए हैं ये छह के छह उसमें कैसे कवर होते हैं। तो सबसे पहले you need to introduce yourself. तो इंट्रोडक्शन कैसे करोगे? इंट्रोडक्शन ज्यादातर लोग क्या करते हैं, I am Bipin Kumar from so and so या फिर इस तरीके से। नहीं, उसमें यूज करो गुड आफ्टरनून गुड इवनिंग की जगह नमस्कार शब्द यूज करो। नमस्कार, सामने वाले को लगता है शायद कुछ डिफरेंट है, जैसे ही कुछ डिफरेंट दिखेगा उसकी आंखें रुकेंगी। तो नमस्कार, और उसके बाद लिखो इंट्रोडक्शन। अब इंट्रोडक्शन में आपको अपने मुंह से यह बताने की जरूरत नहीं है कि आप ही मैसेज कर रहे हो, आप अपनी कंपनी को, शायद आपने किसी अपनी कंपनी का कोई नाम रखा होगा या अपने आप को रिप्रेजेंट करते हुए बोल सकते हो। किस तरीके से करोगे, आओ मैं आप लोगों को बताता हूं, इस वीडियो में भी डाल दूंगा, स्क्रीन पे देखिए लिखा हुआ आ रहा है क्या कि मिस्टर सो एंड सो। अब मान लीजिए आपका नाम है Ravi Malhotra. Mister Ravi Malhotra is an investment consultant, he is having so and so years of experience in financial industry, यानी कि आपका इतना एक्सपीरियंस है। We are specialised in child education planning and retirement planning. अब देखो दोस्तों, इन तीन बात स्टेटमेंट्स में आपने अपनी इंट्रोडक्शन दे दी, आपने नाम बता दिया कि सो एंड सो जो पर्सन है वो ये करते हैं, इतने सालों का एक्सपीरियंस होल्ड करते हैं। आपने ये बता दिया कि चाइल्ड एजुकेशन प्लानिंग और retirement planning, and believe me my friends, maximum insurance policy आपकी चाइल्ड एजुकेशन या फिर रिटायरमेंट के ऊपर बिक सकती है। अगर इन दो सब्जेक्ट्स के ऊपर भी आपने काम किया ना, आपका काम हो जाएगा। तो बहुत ज्यादा चीजों में जाने के बजाय अपने आप को स्पेशलिस्ट की तरीके से दिखाओ कि वी आर स्पेशलाइज्ड इन, या फिर हम इस तरीके के स्पेशलिस्ट हैं चाइल्ड एजुकेशन प्लानिंग से रिलेटेड या Retirement Planning से रिलेटेड। ये हो गया इंट्रोडक्शन। अब आपको क्लैरिटी देनी जरूरी है, तो क्लैरिटी में पॉइंट वाइज आप चीजों को कवर करोगे। जैसे इंट्रोडक्शन के बाद और क्लैरिटी दीजिए कि सामने वाले के लिए इस पूरे के पूरे प्रोसेस में स्पेशल ऑफर क्या है, आप कहना क्या चाहते हो। तो आपने बताया स्पेशल ऑफर, क्या स्पेशल ऑफर आप लिख सकते हो, we provide free portfolio analysis and portfolio management services, यानी कि portfolio analysis और Portfolio Management की सर्विसेज भी आप देते हो। ठीक है, आप लिख सकते हो बहुत सारी सर्विसेज के हम इस इस चीज में डील करते हैं, हम आपकी पुरानी पॉलिसीज की सर्विसिंग भी करते हैं, हम उसमें आपके एड्रेस नॉमिनेशन, आपके विल, आपके लीगल एस्पेक्ट्स, आपके you know grievances, इन सब चीजों के ऊपर काम करते हैं। आप तीन चार पॉइंट लिख सकते हो, वो कम, वो आपको डिसाइड करना पड़ेगा। एक रैंडम जो मैं अभी आपको बोल के बता रहा हूं वो हम आपको लिख के दे देंगे। तो उसमें अगर आप कुछ पॉइंट्स ऐड करना चाहते हो तो you can add. So special offer में ये आ गया कि ये ये चीजें हैं।
फिर क्या करोगे, फिर रिक्वायरमेंट डालो, क्योंकि जैसे ही आपने ये क्रिएट किया कि ये बेनिफिट हम देते हैं, उसके बाद आप चाहते क्या हो, आपको भी तो एक रिक्वायरमेंट पुट करनी पड़ेगी कि एक्चुअल में what what do you want, आपको क्या चाहिए। तो उसमें रिक्वायरमेंट में लिखो कि please kindly save this number, या फिर आप लिख सकते हो कि we normally send introductory messages और maybe informative messages to our customers once in a month. उसमें मेंशन करो कि महीने में एक मैसेज आता है, so kindly save this number to get regular updates of financial industry. इस तरीके से काइंडली सेव this number की रिक्वेस्ट डालो, वो नंबर सेव करेंगे तभी आपका ब्रॉडकास्टिंग का मैसेज आएगा। और क्या कर सकते हो, और उसमें लिख सकते हो कि काइंडली अलाउ अस, आप लिख सकते हो कि kindly allow us to give 20 minutes of your precious time for your portfolio analysis, कि सर आपने 20 मिनट का टाइम दीजिए portfolio analysis के लिए, या फिर हमारे को इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट करें, ये आप देख सकते हो। और इन सब में कुछ इमोजीज डाल के, कुछ ऐसी साइंस डाल के आप उसको इस तरीके से क्रिएट कर सकते हो कि वो थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगे। अब इस मैसेज को बनाने के दोस्तों, इसमें मैंने आपको कुछ पॉइंट्स बताए, इससे आपको एक रफ एस्टिमेट, रफ आइडिया लग गया कि कैसे आप अपनी बात को अच्छी तरीके से रखते हुए क्लैरिटी दे सकते हो, अपनी बात में सामने वाले को वैल्यू क्रिएट करके दे सकते हो कि आप कितनी पुरानी कंपनी हो या कितने पुराने कंसल्टेंट हो। आप बता सकते हो आप किस चीज़ के स्पेशलाइज्ड कंसल्टेंट हो, आप बता सकते हो कि आप एक्चुअल में ऑफर क्या करना चाहते हो, कैसी सर्विसेज ऑफर करना चाहते हो। आप ये बताने वाले हो कि उन सर्विसेज के लिए आप रिक्वायरमेंट क्या है, आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है, आप अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल दे रहे हो, आप इमोजीज की हेल्प से उसे सुंदर बना रहे हो, सब चीज़ें कंप्लीट कर रहे हो इस मैसेज में। और इसमें और एडिशन भी कर सकते हो, वो मैं कंप्लीटली आपके ऊपर छोड़ता हूं, क्योंकि हर कंसल्टेंट को अलग-अलग अपनी, अपनी जो उसकी, उसकी स्पेशलाइजेशन होगी या उसका जो कहते हैं ना फोर्टे, कि मतलब मेरा ये बहुत स्ट्रांग एरिया है, उसके हिसाब से आप इसमें चेंजेस कर सकते हो। अब ये मैसेजेस आप भेजना शुरू करो दोस्तों अपने सारे क्लाइंट्स को, और अपने सारे क्लाइंट्स को जो नए नंबर इकट्ठे होते हैं उन लोगों को भेजो, उसके बाद कॉल करो, उसके बाद मीटिंग करो। वो मैंने आपको पिछले मैसेज में बताया था, पिछले वीडियो में, मैं रिपीट नहीं करने वाला। हर शुक्रवार का वीडियो अपने आप में यूनिक वीडियो होता है, तो अगर अभी तक भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी के अभी नीचे दिए गए लाल बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर डालो, साथ वाला बेल आइकन प्रेस कर लो। क्यों? क्योंकि उससे क्लैरिटी जाएगी, उससे, उससे आपको पता रहेगा कि कब कब नोटिफिकेशन आ रही है, और हर शुक्रवार को आपको रात को 8 बजे इंतजार रहेगा और आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। और इस बार हम पूरे साल इसी सीढ़ी दर सीढ़ी स्टेप बाय स्टेप हम आगे चलने वाले हैं। तो मैंने आपको पहले बताया कि कैसे आप कर सकते हो, पिछली बार मैंने आपको बोला मैं हेल्प करूंगा, अभी से मैं आपको बता रहा हूं कि आपकी लाइफ में कंट्रीब्यूट करने के लिए अगले हफ्ते हम bima gurukul insurance expert course को भी लॉन्च कर देंगे। 26 हफ्ते वाला प्रोग्राम भी आपको ऑप्ट करने का मौका, स्पेशल ऑफर भी उसमें मिल जाएगा, अभी से बता के चल रहा हूं। तो इस तरीके से हर शुक्रवार को वीडियो मिलता रहेगा। आप लोग बहुत तरक्की करें। कई सारे लोगों ने अपनी mdrt जिनके छुटपुट रह गई है, फटाफट कंप्लीट करो, गुड न्यूज दो जल्दी से। और आप सारे लोगों को ये जो आने वाला नया साल हो, इसकी बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। आपका परिवार, आप बहुत सुख समृद्धि शांति हासिल करो। आपके जो सपने हो ईश्वर करे वो अगले इस नव वर्ष में सब लोगों के सपने पूरे हों। आप सब लोगों को एडवांस में हैप्पी न्यू ईयर। आप सारे लोग जिंदगी में बहुत आगे जाएं, ऐसी मेरी शुभकामनाएं हैं। अगले शुक्रवार को फिर से मुलाकात होगी। Till then take care, bye bye and God bless you. Thanks a lot, bye bye.